So welcome to ShuklaStudyPoint, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel ShuklaStudyPoint में। मैं शिवम शुक्ला आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों आज की वीडियो के अंतर्गत बात करेंगे हम चैप्टर 10 और व्याख्या खंड नंबर 22 है ये। आज, आज का वीडियो जो है वो व्याख्या खंड बाईसवां है। एक बार जितने भी लोग हमारे साथ जुड़ चुके हैं फटाफट से वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। बी ए प्रथम सेमेस्टर को लेकर के मैं बात कर रहा हूँ। बी ए फर्स्ट सेमेस्टर Hindi Sahitya अर्थात hindi kavya जो है आपके पेपर का नाम है, उसके बारे में चर्चा कर रहे हैं। नवीनतम शिक्षा नीति के अनुसार यह सिलेबस है, लगभग सभी विश्वविद्यालय में यही सिलेबस आपका कार्य करेगा। तो घनानन्द के बारे में चर्चा करेंगे। घनानन्द आपके बारे में अगर बताऊं तो घनानन्द के बारे में आप सभी लोग जानते ही होंगे और एक लेक्चर इससे पहले अभी हमने बताया, उसमें हमने सभी लोगों के बारे में विस्तार समझा दिया है। घनानन्द की बात की जाए तो रीत मुक्त काव्यधारा के स्वच्छंद कवि घनानन्द श्रृंगार रस के श्रेष्ठ कवियों में से एक माने जाते हैं। श्रृंगार रस सिक्त कवि घनानन्द का जन्म जो हुआ था संवत 1746 ईस्वी के लगभग में हुआ था, मतलब विक्रमी में हुआ था। इनके जन्मस्थान और जनक के नाम, मतलब इनके पिता का नाम अज्ञात है। यह कायस्थ जाति के थे, मतलब कायस्थ जाति के ब्राह्मण थे। इनका आरंभिक जीवन दिल्ली तथा उत्तर जीवन जो था इनका वृंदावन में बीता। संगीत तथा साहित्य में इनकी गति असाधारण थी। ये रीति मुक्त काव्यधारा के अग्रणी कवि माने जाते हैं। ये आनंद घन नाम से पहले प्रसिद्ध थे। द्विवेदी जी का मत है कि कवि का मूल नाम जो था वो आनंद घन रहा होगा, किंतु छंदात्मक एवं लय विधान के कारण से इनका नाम आनंद घन से घनानन्द पड़ गया। कहा जाता है कि दिल्ली के शाहजहां मोहम्मद शाह रंगीले के दरबार में मीर मुंशी थे। सुजान नाम की नर्तकी से ये अटूट प्रेम करते थे। एक बार हुआ क्या, दरबारियों के कहने पर मीर मुंशी मतलब कि मुंशी जी गाते बहुत अच्छा थे, मतलब कि यह कहने पर उन्होंने कहा कि मुंशी जी बहुत अच्छा गाते हैं। तो बादशाह ने क्या किया, जो मोहम्मद शाह थे, मोहम्मद शाह ने कहा कि हाँ भाई जो है उनको बुलाया जाए जो है घनानन्द को गाना, गाना गाने के लिए। तो बादशाह ने इनका गाना जो है सुनने की हट पकड़ ली और कहा कि नहीं सुनना ही है, लेकिन ये नहीं गाना गाते, मतलब कि कहे नहीं नहीं हमको, हम नहीं गाते हैं, हम नहीं गाएंगे। और ये मीर मुंशी थे, मतलब कि, और लोगों ने कहा कि मुंशी जी बड़ा अच्छा गाना गाते हैं, लेकिन मुंशी कहने कि नहीं गाएंगे। तब लोगों ने कहा, जो और ज़्यादा उसमें जो थे उन सभी लोगों ने राजा से बताया कि नहीं, जब सुजान से कहोगे तो ये गा देगा, क्योंकि सुजान से प्रेम करते थे ये। मतलब सुजान को नहीं पता था कि हमसे प्रेम करते हैं, ये खुद ही प्रेम करते थे, वन साइडेड लव था। ठीक, तो क्या हुआ, ये बहुत ज़्यादा प्रेम करते सुजान से। तो लोगों ने कहा कि सुजान बेस्या के कहने पर ये अवश्य गाएंगे। सुजान को बुलाया गया और उसके कहने पर सुजान के इन्होंने क्या किया, उसकी तरफ ही मुख करके खड़े हो गए, सुजान की तरफ ही, और उसी की, उसी को देख देख करके जो है खूब गाया। और जब गाया तो सारा जो दरबार था वो मंत्रमुग्ध हो गया। सुजान के प्रेम में पड़कर घनानन्द जो थे वो कभी एक बार बादशाह से बेअदबी भी कर बैठे, और जिससे बादशाह गुस्सा हो गए, नाराज़ हो गए, और इन, इनको दिल्ली दरबार से निकाल भी दिया था। और इन्होंने सुजान से जब इन, इनको कहा कि निकल जाओ यहाँ से दरबार से, तब इन्होंने कहा चल सुजान चलो चलो, हाथ पकड़ा उनका। सुजान कहे नहीं नहीं हम नहीं जाएंगे।
तो भाई राजा राजा वो थे। अब यहाँ पर ये भाई गाना वाना एक प्रकार से मीर मुंशी थे वहाँ पर राज दरबार में। अब सुजान जो थी वो राज दरबार में अच्छा एक प्रकार से मेवा मटेरियल मिल रहा था उसको, अच्छी चीज़ें मिल रही थी खाने पीने को, और राज दरबार छोड़कर कौन जाएगा। अब भले ही सुजान भी प्रेम करती रही हो जो है इनसे, घनानंद जी से, लेकिन अब इनके साथ चलने के लिए उन्होंने मना कर दिया। तो इनको बहुत ज़्यादा दुख हुआ और इसी प्रकार से इनको बहुत ज़्यादा दुख हुआ और इसी दुख में जो है ये बहुत सारी रचनाएं लिखने का प्रयास, मतलब बहुत ज़्यादा रचनाएं इन्होंने लिख दिया। सुजान सागर हो या बिरह लीला हो, कोक सागर हो, रस केल बल्ली हो, कृपा कांड हो या फिर कृपा कांड इसको कहते हैं, तमाम सारी रचनाएं इन्होंने लिखना प्रारंभ किया। फुटकल रचनाएं भी बहुत सारी इनकी मिलती हैं, तमाम सारी चीज़ें हैं। अब बात करेंगे किसी दिन के बारे में विस्तार से हम कि इनकी प्रेम प्रेम जो प्रेम अभिव्यंजना कैसी है, भक्ति भावना कैसी इनकी है, प्रकृति चित्रण के मामले में क्या रहा है, लोक संस्कृति की अभिव्यक्ति अभिव्यक्ति इन्होंने कैसी करी है, भाषा शैली इनकी कैसी रही, इसे भाषा की बात की जाए तो भाषा जो है इनकी और रीति युक्त काव्यधारा के कवि रीति परंपरा से मुक्त ये रहे हैं। और साथ ही साथ इनकी भाषा शैली वैशिष्ट्य के कारण से ये कवि स्वयं को जो है अन्य कवियों से अलग पाते हैं, मतलब कि बहुत अच्छी मात्रा में मतलब इन्होंने जो है कार्य किया है। अलंकार की बात की जाए तो घनानंद अलंकार चमत्कार के निदर्शन का लक्ष्य लेकर किसी भी काव्य रचना में पर, जो है प्रवृत्त नहीं हुए। घनानंद की भाषा विशुद्ध ब्रज भाषा है। इनकी भाषा कृत्रिम ना होकर के जो है अंतः प्रेरित है। इनके अंदर से जो भाषाएं निकलती थी वही जो है एक प्रकार से थी भाव प्रवण भाषा, आशा जो है एक प्रकार से आयासरहित और निजत्व से संपन्न है ये। ये भाषा शक्ति को इन्होंने समृद्ध किया। भाषा में नए नए शब्दों का एक प्रकार से विकास भी देखेंगे, इनकी शब्दावलियाँ भी कई अधिक मात्रा में अलंकार योजना में उत्तीर्ण रहे हैं। बहुत सारे अलंकारों का प्रयोग अपनी रचनाओं में करते हैं। रस योजना भी इनकी ठीक ठाक रही है। ठीक, अब हम बात कर लेते हैं घनानंद के बारे में। और घनानंद का जो आपके पाठ्यक्रम में संचलित है घनानंद जी का सुजान हित। सुजान इनकी वैश्या, मतलब सुजान जो वैश्या थी उनसे इनको बहुत अटूट अटूट प्रेम था और उसी के कारण से बहुत सारी रचनाएं इनकी लिखी गई हैं। अब एक घनानंद ग्रंथावली पुस्तक है। घनानंद ग्रंथावली जो पुस्तक है उसके संपादक हैं जो है विश्वनाथ प्रसाद मिश्रा। क्या कौन है? संपादक हैं विश्वनाथ प्रसाद मिश्रा जी। और सुजान हित उसमें एक खंड है। सुजान हित का पहला, चौथा और सातवां खंड जो है आपके पाठ्यक्रम में संकलित है। पहला, चौथा और सातवां जो पद है वो संकलित है सुजान हित का। तो आइए देखते हैं पहला और उसके बाद में फिर जो है देखेंगे आगे हम। ठीक, सबसे पहले यहाँ पर पहला है और जो है उसके बाद में कौन सा, चौथा, फिर सातवां, तीन ही चीज़ें हैं। अब ये पहला हो गया और दूसरा कौन सा है, दूसरा ये है, ठीक, तीसरा ये है। आप तीनों की व्याख्या हम आज ही की वीडियो के अंतर्गत डिस्कस करेंगे। ओके, तो एक बार वीडियो को जितने भी लोग देख रहे हो फटाफट से वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। और एक बात और अभी आपको बता दूं कि जितने लोग हमारे साथ जुड़ चुके हो, अभी रात के नौ बजे से, अभी रात के नौ बजे से अभी फ्रंट पेज पर आपकी जो है कौन सी क्लास होनी है, तो political science की क्लास अभी रात नौ बजे से आपकी होगी। political science का चैप्टर वन जो होगा उसमें डिस्कस किया जाएगा। बी ए प्रथम सेमेस्टर political science की क्लास अभी रात के नौ बजे से होनी है। तो आप डेली रात नौ बजे आपकी political science की क्लास और डेली आठ बजे आपकी हिन्दी साहित्य की क्लास लगाने का प्रयास मेरा रहेगा, ठीक है। तो डेली आप रात नौ बजे political science की क्लास पाएंगे चैप्टर वाइज, और एक प्रकार से हिन्दी साहित्य की जो क्लास होगी आपकी डेली आठ बजे चल ही रही है, ठीक। तो इस प्रकार से हिन्दी साहित्य और political science का आपका समाप्त होगा। आप धीरे धीरे ऐसा क्या होगा कि मैं तीन दिन political science की क्लास चलवा दूंगा और तीन दिन जो होगी आपकी नौ बजे रात के एक प्रकार से sociology क्लास चलवा दूंगा, sociology की, ठीक। इसी प्रकार से किसी दिन हो सकता है जो है और भी क्लासेस चलवा दूँ, ठीक। तो अब मैं बदला करूँगा और एक समय फिक्स कर दूंगा, तो आप परेशान मत होइए। political science की दो तीन क्लास हो जाए, तीन चार क्लास हो जाए, उसके बाद में फिर sociology की तीन चार क्लास दे देंगे, फिर इसी प्रकार से इतिहास की तीन चार क्लास दे देंगे, फिर इसी प्रकार से अलग अलग सब्जेक्ट की क्लास लगातार देते रहेंगे, ठीक। हिन्दी साहित्य की रात आठ बजे चल ही रही है आपकी, तो परेशान मत होइएगा आप सभी लोग, ठीक। चलिए, लिखा यहाँ पर क्या है, लजन लपेट चितवनी भेदभाव भरी, लसित ललिल लोल चख तिरछानी में, छबिको सदन गोरो बदन रुचिर भाल, रस निचुरत मीठी मृद मुस्कान में, दसन दमक फैल हिये मोती माल हेत, पिए सो लड़की प्रेम पगी बतरानी में, आनंद की निध जगमगात छबीली बाल, यंगन यनंग रंग ढूरी मोरी जानी में। ये जो है एक प्रकार से बात की जाए मेरे भाई, इसमें इन पंक्तियों में उपमा, छेका अनुप्रास, वृत्तानुप्रास, तमाम प्रकार के अनुप्रास दिखाई पड़ते हैं। अनुप्रास अलंकार तो खूब है, ठीक। इसी के साथ ही साथ बात की जाए इसमें तो जो है ये ब्रजभाषा का प्रयोग अच्छे मात्रा में किया गया है, ठीक। यहाँ पर क्या हुआ, सबसे पहले इसका आप से एग्जाम से अगर आएगा तो जैसे ही लजन लपेटी चित्तामणि भेद भाव भरी ललित लसित ललित लोल चख तिरछानी में ये सब आए तो आप समझ जाइएगा कि ghananand ही ने ही लिखा है। इस प्रकार से इनकी रचनाओं में बात की जाए तो बहुत ज़्यादा क्या होता, हुंकार भरी होती ghananand के, मतलब हुंकार का मतलब ये है कि मतलब आपको ऐसे चीज़ों को जैसे कि लजन लपेटी चित्तामणि भेदभाव भरी लसित ललित लोल लख, मतलब कि अनुप्रास अलंकार की ज़्यादा प्रवृत्ति इनके देखेंगे आप, ठीक। तो इसमें आपको बताने का प्रयास रहेगा, ठीक। आगे बढ़ें, अब चलिए इसकी व्याख्या देख लेते हैं। सबसे पहले व्याख्या से पहले आपको बता दूं कि सबसे पहले संदर्भ आपको देखना है। संदर्भ में क्या लिखेंगे कि प्रस्तुत पंक्तियां ghananand ग्रंथावली से संपादक क्या हैं, संपादक लिखेंगे विश्वनाथ प्रसाद मिश्रा के सुजानहित से उद्धृत हैं, जिसके रचयिता ghananand जी हैं, ठीक। बस इतना लिख देना है, ठीक। अब आपको आगे क्या लिखना है, प्रसंग में प्रसंग हेडिंग डालेंगे। प्रसंग में लिखिएगा कि नायक नायिका से मिलन की सुखद अनुभूतियों की स्मृति करके नायिका के सौंदर्य का वर्णन करता हुआ कहता है। अब क्या कहता है वो व्याख्या में आप देखेंगे। एक नायक है, एक नायिका है, और नायक जो है वो नायिका से मिलता है, और जब मिलता है तो उसके मिलने से मिलने के बाद में जब वो घर पे लौट आता है या फिर कहीं अलग चला जाता है, मतलब मिल मिल चुका है और मिलने के बाद में अब वो जो है अलग हो चुका है, मतलब अलग मतलब बिछुड़ा नहीं है, वो अपने घर पर आ चुका है मान लेते हैं। अब वो जो है जो उसके साथ जो अच्छी अच्छी बातें थी, उसकी सुंदरता या उसके बारे में क्या क्या चीज़ें वो अपने अंदर जो अनुभूत कर रहा है, उसी को याद करके जो है नायिका के सौंदर्य का एक प्रकार को याद करके के अपने आप से जो है भाव विह्वल होकर के बातें कह रहा है। क्या कह रहा है वो कवि और ghananand ने हम हमारे सामने प्रस्तुत किया है। हालांकि ये सुजान हित से है, तो सुजान के बारे में मतलब सुजान से मिलने के बाद में, सुजान को देखने के बाद में वो एक प्रकार से ghananand जी की ही स्थिति ऐसी हो जाती होगी, या फिर एक प्रकार से बात की जाए ghananand जी की स्थिति ऐसी ना रही हो, उन्होंने किसी दूसरे नायक और नायिका के ऊपर कहा हो, तो इसको देख लीजिएगा। सबसे पहले पढ़ें कि लजन लपेट चितवन भेद भाव भरी लसित ललल लोल चख तिरछानी में। कहने का मतलब ये है कि लज्जा की भावना से अभिभूत, लजन लपेटी मतलब लज्जा की भावना से एक प्रकार से परिपूर्ण है, अभिभूत है नायिका, और उसकी चितवन भेद भाव भरी मतलब जो चितवन है उसमें अनेकों भावों के भेद एक प्रकार से भरे हुए हैं। मतलब ऐसा लग रहा है कि उसके जो चित्त है, चित्त माने हृदय, उसका जो हृदय है ना मेरे प्यारे दोस्तों, वो भेदभाव भरी मतलब अनेकों भाव उसके हृदय में जो हैं मंडरा रहे हैं, बहुत सारे भाव जो हैं उनके हृदय में भरे हुए हैं। इस प्रकार की सुंदर नायिका है। आगे लसित ललित लोल चख तिरछानी में, आगे कि जब वह तिरछी चितवन जो है उसकी, जब तिरछी चितवन मतलब एक प्रकार से लसित ललित लोल चख तिरछानी में, जब वह तिरछी चितवन से देखती है, मतलब चितवन माने यहाँ पर आँख से, ठीक, जब वह तिरछी आंखों से देखती है, अपने हृदय की आंखों से जब वह देखती है, तब तो वह उसके कोमल सुंदर जो नयन है, जो चख तिरछानी में जो उसके कोमल सुंदर नयन है, उसमें लालित्यपूर्ण शोभा छा जाती है। ठीक, क्या छा जाती है? लालित्यपूर्ण शोभा छा जाती है। लसित ललित लोल चख तिरछानी में, लोल माने होता है चंचल, लसत माने होता है शोभित होती है। ठीक, तो क्या शोभित होती है मेरे प्यारे दोस्तों? एक शोभा छा जाती किसकी? उसके सुंदर नयनों की, जब वह एक प्रकार से अपने अपने चितवन से देखती है, किस प्रकार से तिरछी चितवन से जब देखती है, तब उसके कोमल जो सुंदर नयन है उन नयनों में लालित्यपूर्ण शोभा छा जाती है, बड़ी सुंदर लगने लगती है वो आंखें जब वो तिरछी निगाहों से हमको देखती थी। इस प्रकार से जो है वो नायक जो है नायिका के प्रति सोचता है। आगे देखें, छवि को सदन गोरो बदन रुचिर भाल। छवि को सदन गोरो बदन, सदन माने होता है घर, सदन माने क्या होता है भाई? घर। तो छवि को सदन गोरो बदन रुचिर भाल और रस निचुरत मीठी मृद मुस्कान में, मतलब आगे कह रहा है जो जो नायक कह रहा है कि उसका जो गौरवर्णी जो गोरा बदन छवि को सदन गोरो बदन, मतलब जो उसका जो गोरा बदन है, उसका जो गौरवर्णी तन है वो सौंदर्य का निधान है। सौंदर्य का निधान माने सौंदर्य का घर है। ऐसा छवि को सदन गौरव बदन, छवि माने होता है जो लड़की है ना उसके बारे में, छबीली माने होता है सुंदर स्त्री, और छवि माने एक प्रकार से परछाई या फिर एक प्रकार से स्त्री के लिए यहाँ प्रयोग किया गया है छवि, मतलब उसकी जो परछाई आई, उसकी जो उसका जो बदन मतलब शरीर है, उसका जो बदन माने गोरो बदन माने होता है गोरा शरीर जो उसका है, या गोरी जो एक प्रकार से जो त्वचा है उसकी, वो मानो सुंदरता का क्या हो, छवि मतलब सुंदरता का एक प्रकार से परछाई, सुंदरता का घर हो एक प्रकार से। तो छवि को सदन गोरो बदन रुचिर भाल, मतलब कि उसका गौरवर्णी तन को सौंदर्य का निधान था, उसका मस्तक बड़ा प्रशस्त था। भाल रुचिर भाल माने होता है उसका जो मस्तक था वो क्या था, प्रशस्त था, मतलब चौड़ा मस्तक था, अच्छा था मस्तक था। आगे रस निचुरत मीठी मृद मुस्कान में, मानो उसकी जो मुस्कान थी, जो मृदुल मुस्कान थी, साक्षात आनंद रस की वर्षा करती हो। मृद मुस्कान में रस निचुरत मतलब ऐसा हो रहा हो कि जो है मृदुल वर्षा हो रही हो किसकी, मुस्कान उसकी जो है एक प्रकार से मानो कि आनंद रस की, जो कहते हैं ना कि आनंद रस की वर्षा होती है। जैसे कभी कभी अभी आप जो है कथा सुने, कहीं पर भागवत कथा हो रही, कह रहे हैं कि अमृत वर्षा हो रही है, तो वही अमृत वर्षा मान लो हो रही है उसके, जब वह उसकी जब मुस्काती है वो जो नायिका है, तो एक प्रकार से उसकी मृदुल मुस्कान से ऐसा लग रहा हो मानो आनंद की वर्षा हो रही हो। ठीक, आगे देखते हैं। दसन दमक फैल हिये मोती माल हेति, क्या दसन दमक फैल हिये मोती माल होती, पियो सो लड़की प्रेम पगी बरत बतरानी में। कहने का मतलब यहाँ पर यह है कि जब वह अपने, जब वह क्या करती, जब वह हंसती थी, दसन दमक, दसन माने एक प्रकार से होता जो है क्या होता है दसन माने, दसन माने एक प्रकार से दांत होता है, दमक माने होता है चमकती, फैल ही मोती माल होती, मतलब कहने का ये है कि जब वह हंसती थी तो स्वच्छ और श्वेताभ मतलब कि सफ़ेद सफ़ेद उसके जो दांत होते थे, उनके दांतों से क्या होते, दमकते थे, मतलब प्रकाश होता था। किसकी भांति, मोतियों की भांति। उसके जो आ, जो एक प्रकार से जो उसका जो वक्ष है उस पर मोती एक प्रकार से जो उसकी जो सफ़ेद दांत हैं वो चमक रहे थे, फैले हुए मोती माल होती, मतलब उसका जो वक्ष स्थल है उस पर मोतियों की माला के रूप में दिखाई पड़ने लगते थे, मानो ऐसे दांत हों, मतलब मानो मोतियों का एक प्रकार से जैसे वक्ष स्थल पर जो मोतियों की माला पहनी जाती है स्त्रियों की, तो उस स्त्री मोतियों की माला की भांति उसके दांत जो थे वो चमक रहे थे उस जो है स्त्री के। आगे देखिए, पिए सो लड़क प्रेम पगी बतरान में, पिए सो लड़की प्रेम पगी बतरान में, कहने का मतलब है कि जब वह अपने प्रिय से जो है पिए सो लड़की प्रेम पगी बतरान में, जब वह अपने प्रिय से इतरा कर मचल मचल कर प्रेम से जो है परिपूर्ण बातें किया करती, उनसे वार्तालाप करती, बतरान माने वार्तालाप करती, प्रेम पगी माने होता है प्रेम से युक्त या फिर वार्तालाप, प्रेम से युक्त वार्तालाप या मचल मचल करके। पिए सो लड़क, लड़क माने होता है मचल मचल करके, प्रेम पगी माने होता है प्रेम वाली बातें, प्रेम से युक्त वार्तालाप करती है, तब क्या होता है? पिए सो लड़क प्रेम पगी बतरान में आनंद की निधि जगमगाते छबीली बाल। छबीली माने होता है क्या होता है? सुंदर स्त्री, ठीक, ध्यान रखेंगे। छबीली बा आनंद अनंग रंग ढोरी मुनि जानी में, जब वह अपने प्रिय से क्या करती है, मचल मचल करके प्रेम युक्त वार्तालाप करती थी, तब तो मानो आनंद की वर्षा होती थी। आनंद की निधि जगमगात छबीली बाल, मतलब तब तो मानो आनंद की वर्षा होती थी। वह छवि युक्त जो बाला थी, जो सुंदरी थी, छबीली जो बाल थी, वो एक प्रकार से कैसे जगमगा रही थी मेरे प्यारे दोस्तों। वो छवि युक्त जो बाला थी, वो नायिका जो थी, वो आनंद की निधान है, ऐसे प्रतीत होता था, ऐसा लग रहा था मेरे प्यारे दोस्तों कि आनंद की वर्षा हो रही है। उसका जो आनंद की निधि जगमगा छबीली बाल, एक प्रकार से वो इस प्रकार से चमक रही थी, मानो क्या हो, आनंद की नायिका हो, आनंद की निधान हो, इस प्रकार से चमक रही थी। आगे अनंगी अन, अंगनी अनंग रंग, मतलब उसके जो अंग अंग होते थे, उसके जो अंग प्रत्यंग हैं तमाम सारे, वो कामदेव जय मतलब कि रंग ढूरी मोरी जानी मैं। ढूरी माने होता है मिल करके, ढूल माने क्या होता है, मिल करके मेरे प्यारे दोस्तों, ठीक है। ढूरी मुरी क्या है, अंगनी अनंग, अनंग माने होता है कामदेव, अनंग माने क्या होता है, कामदेव। तो उसके जो अंग और प्रतंग थे मानो कामदेव की भांति लग रहे हो, कामदेव जय आनंद की धारा प्रवाहित होती थी उनके अंगों में, इस प्रकार से लग रहा था कि अंग अनंग रंग ढुरी मुरी जानी में, मतलब उनके अंग प्रत्यंगों में कामदेव जय आनंद की धारा प्रवाहित हो रही हो या प्रतीत हो रही हो, इस प्रकार से लग रही थी, मानो उनके एक एक अंग में कामदेव के बाण चल गए हो, इस प्रकार से लग रही है। मतलब कि एक प्रकार से आ, उसके अंगों को देखने के बाद में कामुकता उत्पन्न हो रही थी, इस प्रकार से नायक अपने मन में प्रतीत कर रहा है, अपने मन में सोच रहा था, इस प्रकार से चीज़ें थी, इतनी सुंदर वो थी, ठीक। अब यहाँ पर आप विशेष में क्या लिखेंगे इन पंक्तियों में, विशेष में आप लिखेंगे मेरे प्यारे दोस्तों कि इसमें अब विशेष में लिखेंगे उपमा अलंकार का प्रयोग यहाँ पर किया गया है, उपमा अलंकार तुलना की गई है, छेका अनुप्रास का प्रयोग मतलब अनु, जो है अनुप्रास अलंकार का प्रयोग हुआ है, अनुप्रास में छेका अनुप्रास और वृत्तानुप्रास का प्रयोग यहाँ पर हुआ था, हुआ है, ठीक। तो जैसे यहाँ पर देखेंगे जो है दसन दमक, इसमें अलंकार आप देखेंगे, मोती माल में भी, प्रेम पगी में भी आप देखेंगे, ठीक, ये सब आप देखेंगे। और यहाँ पर आप देखेंगे अंगनी अनंग रंग ढुरी मुरी जानी कै, आप यहाँ पर देखेंगे लजन लपेटी, और उसके बाद में भेद भाव भरी, ठीक है। इसी प्रकार से आप देखेंगे ललित लसित लोल, यहाँ पर क्या है, यहाँ पर मेरे पास दोस्तों आप देखेंगे छेका अनुप्रास भी है और जो है वृत्तानुप्रास, एक वृत्त में भी आप देखेंगे लगातार जो है वर्णों की आवृत्ति पुनरावृत्ति में चेंज हो रही है। तो इससे क्या है, यहाँ पर कई प्रकार के अलंकार हैं, मतलब कि यहाँ पर वृत्तानुप्रास कहने का मतलब एक वृत्त की भांति जो है जो है व्यंजन वर्णों की आवृत्ति यहाँ पर चल रही है। तो इसकी व्याख्या आपकी हमने दे दी। अब आगे समझते हैं दूसरे पॉइंट की व्याख्या।
अब इसका भी आप वही लिखेंगे, प्रसंग में क्या लिखेंगे, सॉरी संदर्भ में क्या लिखेंगे, प्रस्तुत पंक्तियाँ घनानंद ग्रंथावली जिसके संपादक विश्वनाथ प्रसाद मिश्रा जी हैं, के सुजान हित से उद्धृत है, जिसके रचयिता कौन है, घनानंद जी हैं। ठीक, अब आप प्रसंग में आगे क्या लिखेंगे, पहले इसको पढ़ लेते हैं कि वह मुस्कान वह मृदु बतरानी वह और लड़ लड़कीली बानी आनी उर पे उघरती है, वह गति लैन और बजावनी ललित बैन, वह हंसी दैन हियरा ते न, न टरती है, वह चतुराई सुचिताई चाहिबे की छवि, वह छैलताई न छिनक बिसराती है, आनंद निधान प्राण प्रीतम सुजान जुको और सुधि सब भांत भांतिन सो बेसुधि करती हैं। ये जो है इसका प्रसंग क्या है कि नायिका जो है अपने प्रियतम के साथ व्यतीत किए क्षणों पर कुछ सुखद अनुभवों की याद करके विरह जनित वेदना व्यग्रता से क्या होती है, अनुभव करती है उसका विरह से एक प्रकार विरह में हो जाती कौन, नायिका। तो यहाँ पर नायिका जो होती है अपने नायक को देखती है, अपने प्रियतम से जो है एक प्रकार से मिलने के बाद में जो है उससे जो है उसके साथ जो समय व्यतीत की हुई है, मतलब उसके साथ जिसका उसका समय जो बीता हुआ है, तो नायिका नायिका के द्वारा यहाँ पर बातें। पहले में क्या था, नायक जो था वो नायिका के नायिका के अंगों के बारे में, नायिका के प्रेम सौंदर्य या फिर उसके रूपों के बारे में वर्णन कर रहा था। अब यहाँ पर क्या है, क्योंकि ये चौथा पद है उसका, किसका, सुजान हित का चौथा पद है, तो यहाँ पर नायिका जो है अब वो नायक के एक प्रकार से जब नायक और नायिका साथ में थे तो उसी समय के बारे में सोच रही है कौन, नायिका, और उसी समय को सोच करके विरह हो जाती है, मतलब कि एक प्रकार से दुखी हो जाती है, कहने का मतलब ये है। अब यहाँ पर समझने का प्रयास, इसकी एक एक लाइन की व्याख्या समझते हैं, ठीक है। एक बार जितने लोग हमारे साथ नए जुड़ रहे हैं फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अभी रात नौ बजे से आपकी political science की क्लास होनी है, तो जो छात्र छात्राएं हमारे political science वाले हैं तो अभी रात नौ बजे से जुड़िएगा आप, ठीक है। यूट्यूब चैनल पर ही आपको मिल जाएगी Live class, ऐसे जैसे ये चल रही है वैसे आपको चलती हुई दिखाई पड़ेगी, ठीक। देखिए यहाँ पर वह मुस्कान वह मृदु बतरानी वह और लड़कीली बानी आनी उर्पय उघरती है। कहने का मतलब ये है कि प्रियतम जो है सुजान का वह मुस्कुराना, प्रियतम सुजान का वह मुस्कुराना, कहने का मतलब ये यहाँ पर जो घनानंद जी हैं, घनानंद जी जो हैं वो अपने बारे में भी यहाँ पर कहने का प्रयास कहते हैं। और नायिका अपने प्रियतम के साथ जो समय व्यतीत करी हुई है उसके क्षणों पर कुछ सुखद अनुभवों की याद करती है और उसी को याद करके विरह जनित वेदना से क्या हो जाती है, युक्त हो जाती है और उसी का अनुभव करती है। तो यहाँ पर कहने का मतलब यह है कि वह मुस्कान वह मृदु बतरान वह लड़कीली बान यानी उर मैं उघरती है। कहने का मतलब यह है कि प्रियतम सुजान का वह मुस्कुराना, वे मीठी मीठी प्रेम भरी बातें मतलब कहने का मतलब ये है कि ये जो घनानन्द जी हैं ये अपने प्रियतम जो उनकी सुजान है प्रियतम, उन्हीं को एक प्रकार से संबोधित करते हुए उन्हीं की याद में जो है अपनी बातों को कहते हैं। लेकिन चित्रण किसका करते हैं, नायिका का करते हैं कि जिस प्रकार सुजान के बारे में मैं सोच रहा हूँ उसी प्रकार से जो कोई स्त्री होती है वह मेरे बारे में सोचती है। ये मतलब कि जो सुजान है मेरे बारे में सोचती होंगी, या फिर एक स्त्री है वो नायक के बारे में कैसे सोचती है, इसके बारे में यहाँ पर बताया गया है। तो यहाँ पर प्रियतम सुजान का वह मुस्कुराना, वह मुस्कान, मतलब वह मुस्कान मतलब प्रियतम का जो सुजान है उनका मुस्कुराना, वे मीठी प्रेम भरी बातें, वह मृदु बतरान, मतलब कि मृदु माने होता है मृदुल, बतरान माने होता है बातें, किसकी, वो मुस्कान, वो बातें, सोचते नहीं हो कभी कभी आप लोग, ठीक, तो वही चीज़ें कि प्रियतम का वह मुस्कुराना, वे मीठी मीठी बातें और मीठी मीठी प्रेम भरी बातें, वह ठीक, वह लड़कीली बानी यानी उर में उघरती है, और उनका हाव भाव आकर मेरे हृदय में अड़ जाता है। कहने का मतलब यहाँ पर यह है कि लड़कीली बानी आनी उर्मय उघरती है, उर माने होता है हृदय में, उघरत माने आती है, ठीक है, लड़कीली बानी माने होता है जो हाव भाव थे वो उस, उनके जो हाव भाव थे, मतलब मेरे प्रियतम का जो हाव भाव है वो मेरे हृदय में आकर के क्या हो जाता है, अड़ जाता है। मतलब स्मृति आने पर, जब उनकी याद आती है, आने पर प्रियतम की जो चेष्टाएँ होती हैं वो चेष्टाएँ एवं जो उनकी क्रियाएं हैं जो क्या करते हैं वो हृदय पर मेरे क्या हो जाती है, अंकित हो जाती है मेरे हृदय पर, उर्मय उघरती है, मतलब हृदय पर अंकित हो जाती है, हृदय में वो जो है एक प्रकार से हृदय से बाहर आने का प्रतीत करती हैं। यहाँ पर ये चीज़ें आगे देखते हैं। वह गति लयन और बजावन ललित बैन, वह हंसी then हियरा ते नटरती है। वह गति लयन और वह गति लयन मतलब होता है क्या कि संयोग काल वाली जो तीव्र चाल थी उनकी, वह गति लयन मतलब कि जो चलने की जो उनकी एक प्रकार से गति थी, तीव्र चाल थी, वह गति लयन बजावन ललित बैन, बजावन ललित बैन मतलब क्या होता है कि संयोग काल वाली जो तीव्र चाल है और मधुर मधुर मुरली बजाना उनका, बजावन ललित बैन मतलब जो उनकी जो मुरली बजाना है एक प्रकार से मधुर मधुर। यहाँ पर श्री कृष्ण का भी एक प्रकार से ध्यान ले सकते हैं कि जो गोपियाँ हैं वो भगवान श्री कृष्ण के बारे में किस प्रकार से सोचती हैं, तो एक प्रकार से यहाँ पर उसका भी तात्पर्य लिया जा सकता है, ठीक। तो जो मधुर मधुर मुरली बजाना होता है उसी को सोच रही गोपियाँ, मतलब कि जो जो है जो है जो प्रेमिका है वो अपने प्रेमी के बारे में कैसे सोच रही है कि वह गतिलयन और बजावन ललित बैन, कि वो आपकी मतलब कि वो जो जब जब हम लोग संयोग काल में थे, जब हम लोग साथ साथ थे, तो उस समय जो तीव्र आपकी चाल थी, बहुत तेज चलते थे, वह गतिलयन बजावन ललित बैन और आपकी जो मधुर मधुर मुरली बजाना जो आपका था, वह हंसी then हियरा ते नटरती है। मतलब हियरा माने होता है मेरे प्यारे दोस्तों, हियरा माने होता है हृदय, हियरा माने क्या होता है, हृदय, हियरा माने क्या होता है भाई, हृदय, ठीक है, हियरा माने हृदय। तो कहने का मतलब यहाँ पर यह है कि वह हंसी then हियरा ने, ने मतलब कि हियरा दैन मतलब कि वह हंसी दैन हियरा ते न टरती हैं। कहने का मतलब ये है कि जो मधुर मधुर मुरली बजाना आपका था, वही बात बात में युक्त हास्य से एक क्षण के लिए दूर नहीं होता है। मतलब कि जो हृदय है, मतलब इन बातों का ध्यान हर समय आता रहता है। ये चीज़ें यहाँ पर बताने का प्रयास किया गया। तो मतलब कहने का ये है कि जो बातें जो आपका मतलब तेज़ी से गति से चलना होता था, धीरे धीरे मधुर जो है मुरली बजाना था, वो क्या होता है, बजावन ललित, ललित बैन वह हंसी दैन, मतलब कि जो आप मीठी मधुर आपकी जो मुस्कान थी वही क्या होती है, वही अब हियरा ते टरती है, मतलब कि ना टरती है, मतलब हमारे हृदय से वो झांकी मिटती नहीं, वो छवि जो छपी हुई है या फिर वो चीज़ें जो आप करते थे वो हमारे जो है हियरा मतलब हृदय में हमेशा विद्यमान रहती है, मतलब हमेशा याद आती रहती है ये बातें, मतलब इन बातों का ध्यान हमें हर समय हो जाता है, ऐसी जो है प्रेमिका कहती है। आगे कहती है जो नायिका है कि वह चतुराई सो चिताई चाहिबे की छवि और वह छैलताई न छिनक बिसराती है। कहने का वह चतुराई सो, वह चतुराई सो मतलब क्या होता है कि वही विदग्धता पूर्ण पूर्वक हमारे हृदय में उनके देखने की इच्छा जो थी, मतलब जागृत करने का चातुर्य जो है आपका और जो है रसिकता एक क्षण के लिए भी हमसे अलग नहीं हो पाती। मतलब वह चतुराई सुचिताई चाहिबे की छवि, वह छैलताई न छिनक बिसराती है, मतलब वो जो चातुर्य है आपका और जो रसिकता थी वो जो है हमेशा, वह चतुराई सुचिताई चाहिबे की छवि, वही छवि जो आपकी बनी हुई हमारे जीवन में वो कभी मेरे मतलब कि वहाँ से क्षण भर के लिए हटती नहीं है। वो जो आपका एक प्रकार से तमाम सारी चीज़ें बताती हैं कि वह चतुराई आपकी, वो चिताई अर्थात जो आपके हृदय की दशाएँ हैं, वो चाहिबे की छवि, वह छैलताई जो आप छल किया करते थे, छैलताई किया करते थे, वो छवि माने सुंदरता होती है, ठीक। छिनक माने होता है मेरे पास दोस्तों एक क्षण के लिए भी, छिनक माने एक क्षण के लिए भी, जो बातें आपने उस समय संयोग काल में हमारे साथ करी थी वो चीज़ें एक समय के लिए, एक क्षण मात्र के लिए भी बिसराती हैं, मतलब कि हमको दूर नहीं होती हैं, हमेशा याद रहती हैं। मतलब कि जो बातें हमारे हृदय में जो बसी हुई थी, जो बातें संयोग काल में हम लोगों के साथ में हो चुकी हैं, वो बातें जो हैं हमेशा हमारे जीवन में मतलब हमारे हृदय में वो व्याप्त है, क्षण भर के लिए अलग नहीं होते हो सकती। ये बातें जो है वो नायिका जो होती कहती कि एक क्षण के लिए भी हमसे अलग नहीं हो पाते। क्या जो जागृत करने का जो चातुर्य है, जो रसिकता है आपकी, वो एक क्षण के लिए भी ख़त्म नहीं होती हमारे हृदय से। ये जो है वो कौन कहती है, ये नायिका कहती है, अपने नायक के प्रति सोच रही है। आगे क्या कहती है कि आनंद निधान प्राण प्रीतम सुजान जू को, आनंद निधान प्राण प्रीतम सुजान जी को, सुधि सब भांतिन सो बेसुधि करती हैं। कहने का मतलब ये है कि यहाँ पर जो आनंद की खज, खजाना बनी हुई प्राण है, आनंद निधान प्राण, मतलब आनंद की खजाना जो है बनी हुई है, जो प्राण प्रियतमा है, आनंद निधान प्राण प्रीतम सुजान जो को, मतलब जो मेरी प्रियतमा है या मेरी जो सुजान नामक जो वैश्या थी उसी के ऊपर जो है जो है घनानन्द जी कहते हैं कि जो आनंद की खजाना है, आनंद की जो निधान है, निधान माने खजाना, जो आनंद की खजाना है, जो प्राण प्रियतम है, मतलब कि प्राणों से भी प्रिय है या प्राण प्रियतमा जो है, सुजान जो है, उसकी प्रकृति सुधि सब भांतिन सो बेसुध करती है, मतलब उसकी जो प्रकृति है जब वो हमको याद आती है स्मृति में सब प्रकार से बेहोश कर देती है। ऐसा घनानन्द जी अपने बारे में भी सोच रहे हैं और एक नायिका का भी एक प्रकार से यहाँ पर प्रस्तुत करते हैं। कहने का मतलब यहाँ पर यह है कि एक नायिका है और नायक है, तो नायिका का एक प्रकार से विरह दशा का वर्णन जो है यहाँ पर दर्शाया तो गया है, लेकिन यहाँ पर सुजान से अलग होने के बाद में जब सुजान उनके साथ थी, सुजान जो वैश्या थी, जब वो वहाँ पर थी राज दरबार में ये भी थे, तो उस समय जो संयोगावस्था की बातें थी जो इन दोनों के साथ हुई, वो जो है घनानन्द जी को भी जो है भूलती नहीं है। और जो प्राण प्रियतमा है, जो एक प्रकार से उनको क्या कहते हैं, आनंद ध्यान कहते हैं, मतलब कि खजाना कहते हैं कि तुम क्या हो, आनंद की खजाना हो। कौन? प्रियतमा जो सुजान है, जो प्राणों से प्रिय है, आनंद निधान वो प्रिय, वो किसकी खजाना है, प्राण प्रियतम मतलब जो प्राण प्रियतमा है सुजान जो है, सुजान जू को और सुधि सब भांतिन सो बेसुधि करती हैं। जब उसकी याद आती है, जब उसकी प्रकृति की याद आती है हमको, प्रकृति माने जब उसका नेचर अर्थात जो उसकी जो हमारी बातें, मतलब कि जो उसकी उसका जो स्वभाव है, हाव भाव है, जो उसकी चीज़ें हैं तमाम सारी जो हमने अभी भी आपको बता रखी हैं इसमें, जो अभी अभी आगे हमने पढ़ी, तो वो सारी बातें जो है जब उसकी बातें हमको याद आती हैं तो क्या होती हैं, बेहोश कर देती है, मतलब बेसुधि कर देती हैं हमको। इस प्रकार से कौन कहता है, घनानन्द जी जो है जो है अपने प्रियतमा जो सुजान है उनको याद करके हुए ये बातें कहते कहने का प्रयास करते हैं। अब यहाँ पर बात क्या है, यहाँ पर विशेष में आप बातें क्या डाल सकते हो। सबसे पहली बात विशेष में आप डालेंगे कि सुधि का यहाँ पर मानवीकरण किया गया। क्या? सुधि का मानवीकरण यहाँ पर किया गया। जो सुधि यहाँ पर शब्द है ना, इसमें मानवीकरण, सुधि सब भांति सो बेसुधि करती हैं, यहाँ पर क्या है, मानवीकरण है। ठीक, आगे देखते हैं सुधि बेसुधि में विरोधाभास भी है। सुधि यहाँ पर देखेंगे सुधि एक ही लाइन में देखेंगे सुधि और दूसरी में क्या है, बेसुधि। तो ये क्या है, एक मतलब विरोधाभास देखते हैं, यहाँ पर सुधि यहाँ पर बेसुधि, एक ही लाइन में आप देखेंगे एक तो एक प्रकार से दो एक प्रकार से विपरीतार्थक शब्द आ चुके हैं, मतलब कि जो कि प्रकार से विरोधी शब्द हैं वो आ चुके हैं। ठीक, तो यहाँ पर आगे देखेंगे सुबी ये चीज़ें हो गई, तो आप लिखेंगे सुधि बेसुध में क्या है, विरोधाभास है। तीसरी बात क्या है कि क्षण भर ना बिसरना तथा बेसुध करना, इन सभी का मुहावरे का प्रयोग किया गया है। क्षण भर ना जो है एक प्रकार से बिसरना, छिनक बिसराती है, यहाँ पर देखेंगे ये मुहावरे का प्रयोग किया गया है। ठीक, तो ये चीज़ें हैं।
और बेसुध करना, बेसुध करना मतलब होता है, ये भी एक मुहावरा है। तो ये सब मुहावरों का प्रयोग यहाँ पर किया गया है। भाषा आपकी ब्रज भाषा का सुंदर प्रयोग है, ठीक, विशुद्ध ब्रज भाषा आप लिख सकते हैं कि इसमें विशुद्ध ब्रज भाषा का प्रयोग है, ठीक। तो इसमें आप देख सकते हैं बड़े आसानी से, ठीक। आगे बढ़ा जाए, आगे बढ़ते हैं, अगला देखते हैं तीसरा नंबर कि भय अति निठुर मिटाए पहचान डारी, याही दुख हमें जा, जक लागी हाय हाय है, तुम तो निपट निर्दयी गई भूल सुधि, हमें सूल सेलन सो क्यों हूँ न भुलाए हैं, मीठे मीठे बोल बोल ठगी पहले तो अब, अब जिए जारत कहो धो कौन न्याय है, सुनी कै है नाही यह प्रकट कहावत, जो काहू कल पाए मतलब पाई है सो कैसे कल पाई है। यहाँ पर विशुद्ध जो है ब्रजभाषा का भी प्रयोग है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक। अब यहाँ पर इसमें संदर्भ क्या लिखेंगे कि प्रस्तुत पंक्तियाँ घनानंद ग्रंथावली के मतलब घनानंद ग्रंथावली संपादक विश्वनाथ प्रसाद मिश्रा के सुजान हित से उद्धृत है, जिसके रचयिता घनानंद जी हैं। प्रसंग में आप लिखेंगे कि बिरहिणी प्रिय की प्रेम विमुखता को जो है रेखांकित करती हुई कहती है कि संयोग के समय तो मीठी मीठी बातें कर खूब ठगा और मेरी ओर से ऐसे उदासीन हो गए जैसे मेरी पहचान एकदम मिट गई हो। इस प्रकार से यहाँ पर है, मतलब कि यहाँ पर जो है एक प्रेमी जो है और एक प्रिय प्रियतमा है, और जो प्रेमी जो है वो जब अलग हो जाता है तो जब मेरे साथ थी तो ठगी ठगी बातें मतलब कि बहला फुसला लिया और बाद में क्या हुआ छोड़ दिए, इस प्रकार से कुछ बातें हैं। अभी व्याख्या में आपकी क्लियर हो जाती हैं, आप सीधे सीधे ये लिखेंगे कि जो बिरहिणी है प्रिय की प्रेम विमुखता को रेखांकित करते हुए कहती, प्रेम विमुखता विमुखता मतलब होता है ये प्रेम पहले था, अब जो है एक प्रकार से ब्रेकअप की स्थिति सी जान पड़ती है। तो उस समय कहती है कि पहले तो खूब बहला फुसला फुसला करके हमको प्रेम के अधीन कर लिया, प्रेम के चंगुल में फांस लिया, उसके बाद में अब अलग हो गए, अब मुझसे विमुख हो गई। तो इस प्रकार से यहाँ पर बातें हैं, समझते हैं इसका भावार्थ, समझते हैं इसकी व्याख्या समझते हैं। तो भय अति निठुर मिटाए पहचान डारी और याही दुख हमें जाक लागी हाय हाय है। कहने का मतलब है, कहती है कि हे प्रिय, एक जो नायिका है अपने प्रियतम, जब उसका प्रियतम उसको छोड़ कर चला जाता है या फिर उससे उसको उसको भूल जाता है, तब वो जो नायिका होती है वो कहती है कि हे प्रिय आप अत्यंत निष्ठुर हो। क्या हो आप? अत्यंत निष्ठुर हो, अति भय निठुर कि हे प्रिय आप अत्यंत निष्ठुर हो गए हो, मिटाए पहचान डारी कि मुझे भुला देते देते तो बात भी थी, आप जो है मिटाए पहचान डारी, याही दुख हमें जाक लागी हाय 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 कि हे प्रिय आप अत्यंत निष्ठुर हो गए हैं, मुझे भुला देते तो बात भी थी, आपने तो मेरी पहचान को ही मिटा दिया। ऐसा कहती मिटाए पहचान डारी मतलब आपने आप अगर मुझको भूल जाते तो कोई दिक्कत नहीं थी, लेकिन आप इतने निष्ठुर हो गए कि मिटाए पहचान डाली कि आपने मेरी पहचान को ही मिटा दिया। इस प्रकार से एक नायिका अपने नायक से कहती है, आगे कहती है कि यही दुख हाँ मैं जक लागी हाय हाय हाय। बातचीत मत करो यार, बिल्कुल आप सभी लोग बातचीत मत करो, नहीं ब्लॉक कर देंगे एक को। बातचीत मत करो, सही तरीके से क्लास समझ लो, नहीं एक भी क्लास आपकी नहीं होगी, यह बात ध्यान रखोगे। political science की जो क्लास होनी है अभी ना, तुरंत ब्रेक कर देंगे अगर ऐसी बात रहेगी तो, ठीक। तो बातचीत मत करो, आराम से क्लास लो अपनी और आराम करो, ठीक है, और बातचीत बिल्कुल मत करो, समझो उसको। तो भय अति निठुर कि हे प्रिय आप इतने निष्ठुर हो गए कि आप मुझे भूल जाते तो कोई दिक्कत की बात नहीं थी, लेकिन मिटाए पहचान डाली कि क्योंकि आपने मेरी क्या कर दी, मेरी पहचान ही मिटा डाली। इसमें एक प्रकार से यही दुख हाँ मैं जक लागी हाय हाय हाय, कि बस यही दुख जो है मुझे हमेशा जो है हाय हाय करा करता है, मतलब कि इसी सोच में मुझे हाय हाय करते ही बीतता है। मैं हमेशा जो है इसी को सोचती रहती हूँ कि आप मुझे अगर भूल जाते तो चलो कोई कोनो दिक्कत नहीं रही, लेकिन आपने क्या कर दिया, आप तो क्या करो भाई, आप तो हमार पहचानिए मिटाए दी हो, अब का हुए। इस प्रकार से जो है वह नायिका जो है अपने नायक से कहती हुई है कि आप इतने निष्ठुर हो गए कि आपने मेरी पहचान को ही मिटा दिया, आप मुझे भूल जाते तो कोई दिक्कत की बात ना थी। इस प्रकार से कहती है। आगे कहती है कि तुम तो निपट निर्दयी, कि तुम तो निपट निर्दयी गई भूल सुधि, और हमें सूल सेलन सो क्यों हूँ न भुलाए हैं। कहती है आगे नायिका कि आप थोड़े नहीं अत्यंत निर्दयी हो, तुम तो निपट निर्दयी, निपट निर्दयी माने होता है बहुत ज़्यादा जो है एक प्रकार से निर्दयी हो, थोड़ा निर्दयी नहीं, निपट निर्दयी हो। कहने का मतलब यहाँ पर यह है जिसको कहते हैं कि एक होता है कि हाँ, एक होता है कि मतलब आगे बहुत ज़्यादा लगा दो, मतलब सुपरलेटिव डिग्री में कह रही हैं, ठीक नायिका, कि तुम तो निपट निर्दयी हो। निपट माने होता है कि बहुत ज़्यादा निर्दयी हो, कि तुम कम निर्दयी नहीं हो। नायिका कहती है कि आप जो हैं वो थोड़े निर्दयी नहीं हैं, आप अत्यंत निर्दयी हैं, बहुत ज़्यादा निर्दयी हैं, इसीलिए मैं पुनः, इसीलिए क्या करती हूँ, गई भूल सुधि हमें सूल से सेलन सो क्यों ना भुलाई हैं, इसीलिए मैं पुनः मैं मैं आपकी स्मृति में जगह पाऊँ ऐसा संभव नहीं प्रतीत होता कि आप जो है मुझे याद करें। ऐसा जो है सोचती है नायिका, कहती है कि तुम तो निपट निर्दयी गई भूल सुधि, तुम मुझे तो भूल चुके हो, अब तुम्हें याद नहीं रहा कि मैं कौन हूँ। इस प्रकार से सोचती है कि आपने तो मेरी पहचान ही मिटा दी कि मैं भी कोई प्राणी थी, मैं भी कोई चीज़ थी आपके यहाँ पर। इस प्रकार से आगे कहती नायिका कि जो है तुम तो निपट निर्दयी गई भूल सुधि, कि मेरी सारी जो सुध थी, मतलब कि जो आप जो मुझे याद करते थे या फिर जो मेरे और आपके बीच में जो बातें हुई या फिर तमाम सारी चीज़ें जो हुई वो आप तो भुला चुके हो मुझे। मतलब हमें सूल जो है तुम तो निपट निर्दयी गई भूल सुधि, कि मुझे एकदम से भुला चुके हो, मेरी पहचान मिटा चुके हो। हमें सूल सेलन सो क्यों ना हो भुलाए, मतलब क्यों हो ना भुलाए हैं। कहती है आगे नायिका कि आप तो इत क्या हो, अत्यंत निर्दयी हो बहुत ज़्यादा निर्दयी हो, मैं पुनः मैं आपकी स्मृति में जगह पाऊँ ऐसा संभव नहीं प्रतीत होता है। मेरी दशा यह है कि आपकी प्रेम पीड़ा की जो कसक मुझे सहनी पड़ती है, वो चीज़ें जो है दिक्कत है, हमें सूल सेलन सो क्यों हूँ ना भुलाए हैं कि जो हमको कष्ट सहना पड़ रहा है, सूल सेलन मानी जो हमको कष्ट सहना पड़ रहा है वो हमें कभी नहीं भूलेगा। इस प्रकार से नायिका कहती है कि जो हमें जो है क्या करती है, प्रेम पीड़ा की जो कसक मुझे सहनी पड़ती है वह हमेशा हम मुझको रहती है, वो मैं नहीं भूल सकती कि मुझे कितना कष्ट हो रहा है। मुझे जब आप एक प्रकार से इतना भूल गए हो, आप निपट निर्दयी हो। इस प्रकार से अपने प्रिय को जो है एक प्रकार से जो प्रियतमा है वो कह रही है कि आप जो है इस प्रकार से नहीं कर सकते, आप ऐसा नहीं कर सकते। अब आप में से बहुत सारे लोग ऐसे रात में कभी-कभी उठते होंगे, बहुत सारे लोगों की यही स्थिति है। आज की युवा पीढ़ी की अगर बात करें तो बहुत दयनीय स्थिति है। आप लोग यही करते हैं कि अरे ये चीज़ें, हालांकि छोड़ो उसको, आगे बढ़ते हैं। आगे देखिए, मैं देखता रहता हूँ बहुत सारे लोगों को, हालांकि ये सब गलत चीज़ें हैं और इसमें सब में अगर जो व्यक्ति फंस गया बेकार हो गई, समझो आपकी ज़िंदगी एक प्रकार से दो कौड़ी की हो गई। आगे देखिए, मीठे मीठे बोल बोली ठगी पहले तो वो अब, मतलब पहले तो तब और अब जिए जारत कहो धो कौन न्याय है। मतलब कहती है नायिका कि मीठे मीठे बोल बोल करके, मतलब मीठी मीठी बातें कर करके, पहले तो ठगी पहले तो तब, मतलब पहले क्या किया आपने, मीठी मीठी बातें जो है कर करके और हमको पहले क्या कर लिया, ठग लिया, मतलब कि प्रेम चंगुल में फंसा लिया। कहने का मतलब ये है कि मीठी मीठी बातें करके मुझे क्या कर दिया, विमुग्ध कर दिया। और आगे कहती है कि अब जी जारत कहो, मतलब कि अब मेरा जी जला रहे हो कि अब मुझसे अलग हो गए हो, मेरा अब जी जला रहे हो, मेरा हृदय जला रहे हो कि अब हमारा जियरा जरावत हो। पहले तो खूब मीठ मीठ बतुआए के जो है प्रेम के चंगुल में फंसाए ले हो, लेकिन अब क्या कर रहे हो, अब हमारा जीव जरावत हो। कहने का मतलब ये है कि अब मेरा जी जला रहे हो। नायिका कहती कि पहले तो मीठी मीठी बातें करके हमको फंसा लिया, लेकिन अब क्या कर रहे हो, अब मुझे छोड़ करके मेरा जी जला रहे हो। कहो धो कौन न्याय है कि हे प्रिय, ये कहाँ का न्याय है कि पहले आप ही सारी चीज़ें करो और आप करने के बाद में मेरा जी जलाओ, ये कहाँ का न्याय है, अर्थात ये गलत न्याय है। ये नायिका कहने का प्रयास करती है। आगे कहती है कि सुनी है कि नाही यह प्रकट कहावत जूँ, सुनी है कि नाही यह प्रकट कहावत जूँ, काहू कल पाई है सु कैसे कल पाई है। कहने का मतलब यहाँ पर यह है कि नायिका कहती है कि ये कहाँ का न्याय है, आपने यह प्रसिद्ध कहावत तो सुनी ही होगी, सुनी है कि नहीं यह प्रकट कहावत जो, या आपने यह प्रसिद्ध कहावत जो है यह सुनी है कि नहीं सुनी है, सुनी है कि नहीं मतलब सुनी हो, सुने हो कि नहीं, क्या यह प्रकट कहावत जो, कि यह प्रकट जो ये कहावत है एक प्रसिद्ध कहावत है, प्रकट कहावत मतलब एक प्रसिद्ध कहावत है जो आपने सुनी कि नहीं सुनी। कौन सी कहावत कि काहू कल पाई है सु कैसे कल पाई है। कहने का मतलब ये है कि कहती है जो नायिका है कि हे प्रिय, आपने तो यह प्रसिद्ध कहावत जरूर सुनी है कि सुनी है कि नहीं सुनी है। वो कहती है कि जो किसी को कल्पाता है मतलब सताता है, कल्पाई है माने होता सताता है, ठीक है, या सताना, कल पाई है मतलब तरसाना या सताना, तो ये होता है। कल पाई है का मतलब होता है सता, तरसाएगा या सताएगा। तो जो व्यक्ति क्या होगा, कल पाई है, यहाँ पर एक क्रिया का एक प्रकार से बात की जाए तो फ्यूचर वाला जो है यहाँ पर लगा है, मतलब भविष्य काल के लिए यहाँ पर आई है का प्रयोग किया गया है। और काहू कल पाई है, कैसे कल पाई है, कहने का मतलब ये है कि जो किसी को जो है कलपाता है मतलब सताता है तरसाता है, वह कभी कल मतलब कि जो है एक प्रकार से बाद में कैसे कल पाई हैं, मतलब वो कभी जो होता है क्या होता है, आराम नहीं पाता है। कहने का मतलब ये है कि दूसरों को जो तरसाता है उसको भी तरसना पड़ेगा, जो दूसरों के लिए गड्ढा खोदता है उसके लिए भी एक प्रकार से क्या होता है, स्वयं वही उसी गड्ढे में गिरता है। ये कहावत भी फेमस है। तो यही कहावत जो है वो अपने प्रिय से कहने का प्रयास करती है जो प्रियतमा है कि जो है अगर आप मुझे आज तरसा रहे हो तो कल कोई आपको तरसाएगा। इस प्रकार से वह प्रिय प्रियतमा बात कर रहे हैं, इस प्रकार से मतलब कि वो मन में कह रही है, इस प्रकार से कह रही है कि आप मुझे भूल जाते कोई दिक्कत नहीं, लेकिन आपने तो मेरी पहचान मिटा दी, मुझे भूल ही गई। इस प्रकार से मतलब आपके हृदय में मेरी झांकी भी नहीं रह गई, आप मुझे भूल जाओ, मुझे इग्नोर कर दो, लेकिन मुझे याद भी तो कभी कर लिया करो। इस प्रकार से नायिका जो है वो नायक के प्रिय में विकल होकर के इस प्रकार से बातें कहती हैं, जिसको घनानन्द जी ने अपनी एक प्रकार से जो है जो है लेखनी का प्रयोग करते हुए लिखा, जिसका संपादन किसने करा है मेरे प्यारे दोस्तों, विश्वनाथ प्रसाद मिश्रा जी ने। घनानंद घनानंद ग्रंथावली नाम की पुस्तक है, उसमें जो है इनका उसका संपादन करा है। और जो शिवम शुक्ला अर्थात मेरे के द्वारा आपको ShuKla StudyPoint चैनल के माध्यम से आपको यह व्याख्यान सुनाया गया। तो आपको यह व्याख्यान कैसा लगा आप लोग कमेंट सेक्शन में बताने का प्रयास करें और सभी लोग वीडियो को लाइक और शेयर करें। अभी रात के नौ बजे से लगभग बात करें मेरे प्यारे दोस्तों तो अभी जो है बीस मिनट बाद या बाईस मिनट के मतलब कि बाईस मिनट के अट्ठारह मिनट लगभग बचे हुए हैं। अब अठारह मिनट के बाद आपकी क्लास हिंदी सॉरी उसकी political science की क्लास होने वाली है, जिसमें चैप्टर वन के बारे में बात की जाएगी। political science प्रथम सेमेस्टर नवीनतम शिक्षा नीति के अनुसार नए सिलेबस के अनुसार सभी विश्वविद्यालयों के लिए वैध पाठ्यक्रम के अकॉर्डिंग वहाँ पर बात की जाएगी, जिसमें हम बात करेंगे तमाम सारे मुद्दों पर। तो आप लोग उस वीडियो को अवश्य देखें, उस सेशन को जरूर अटेंड करें। मिलते हैं मेरे प्यारे दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। आपको बता दूं इसकी व्याख्या हमने बता तो दी, लेकिन इसमें हमने विशेष कुछ नहीं बताया। विशेष इसमें यह है कि इसमें यमक अलंकार का प्रयोग है। किस अलंकार का प्रयोग है भाई? यमक अलंकार का। तो इन पंक्तियों में यमक अलंकार का प्रयोग है। छंद के अंतिम चरण में लोकोक्ति का जो है लोकोक्ति का एक प्रकार से अपना सौंदर्य, कौन सी लोकोक्ति है यहाँ पर देखेंगे, काहू कल पाई है सो कैसे कल पाई है, मतलब सॉरी काहू कल पाई है सो कैसे कल पाई है। यहाँ पर कल पाई है, कल पाई है मतलब यहाँ पर देखेंगे तो ये एक प्रकार से अलंकार कौन सा हो गया, यमक अलंकार का प्रयोग यहाँ पर हो गया। यहाँ पर कल पाई है का अर्थ क्या होता है, दूसरा अर्थ है, ठीक। यहाँ पर कल मतलब होता है कि काल मतलब कि भविष्य में, ठीक। पाई है का मतलब होता है सुख पाना या आराम पाना, उनको नहीं नसीब होगा। ये कल पाई का मतलब होता है तरसाना, या फिर जो आप अगर मुझे आज तरसा रहे हो अपने प्यार के लिए, या आज मुझे आप क्या कर रहे हो, कष्ट दे रहे हो, सता रहे हो, कहते नहीं कि आप मुझे बहुत सता रहे हो, तो आज जो मुझे आप इग्नोर कर रहे हो तो कल को तो तुझे भी कोई इग्नोर करेगा। तो ये तमाम सारी चीज़ें इस प्रकार से होता है। तो घनानंद क्या है भाई, प्रेम के पीर कवि हैं। इनको घनानंद को प्रेम का पीर का कवि कहा जाता है, क्योंकि घनानंद जो है को सुजान नामक वैश्या एक प्रकार से बात की जाए तो उन्होंने इनकार कर दिया था, तो इसीलिए उसी से एक प्रकार से इनके दिल में जो थी आग सी लग गई थी, तो वो चीज़ें जो है बनी हुई थी। अब आगे चल करके जो कल का वीडियो होगा आपका हिंदी साहित्य का, वो भारतेंदु हरिश्चंद्र को लेकर के है, ठीक। तो कल वीडियो आपकी बात करेंगे भारतेंदु हरिश्चंद्र के बारे में। भारतेंदु हरिश्चंद्र का एक प्रकार से लंबा चैप्टर है। अब उसमें पहले कुछ मातृभाषा पर प्रेम के दोहे हैं, मातृभाषा पर प्रेम के दोहे, जैसे कि निज भाषा उन्नति है सब उन्नति को मोल, बिन निज भाषा ज्ञान के मिटत नहीं को सूल, अंग्रेजी पढ़ के यद्यपि सब गुण होत प्रवीण, पर निज भाषा ज्ञान बिन राहत हीन के हीन, उन्नति पूरी है तब ही जब घर उन्नति होए, निज शरीर उन्नति किए राहत मोड़ सब कोई। इस प्रकार से इन्होंने जो है भाषा को लेकर के बढ़िया सा दोहा लिखा है। तो मातृभाषा प्रेम पर दोहे। अब ये कल की वीडियो में मैं विस्तार से भारतेंदु हरिश्चंद्र के बारे में रात के आठ बजे सेक्शन दूंगा, मतलब कि लाइव क्लास दूंगा, तो आप लोग उसको अटेंड करें। उसके बाद में आगे क्लास रोको जो तो अमंगल हो, ये जो सिस्टम है भारतेंदु हरिश्चंद्र जी का ही, उसके बारे में चर्चा करेंगे। तो इस प्रकार से आपका लेक्चर समाप्त होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। अभी रात के नौ बजे से आपकी क्लास कौन सी होनी है, political science की क्लास होगी चैप्टर वन की। इस प्रकार से थंबनेल लगा होगा इसका। इस वीडियो को पहले से आप लोग लाइक वगैरह कर दीजिए जाकर के अभी से, ठीक। और जितने भी लोग हैं फटाफट से पहले से जाकर के इस वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा। आपकी जो है अपकमिंग में लगी होगी वीडियो ये, तो आपकी लाइव अभी क्लास शुरू होगी कब, तो आपकी रात नौ बजे शुरू होगी, ठीक है। और हिंदी क्लास तो आपकी हो गई। आज की वीडियो के अंतर्गत हमने ये देखा, ये देखा और ये देखा, तीन सेक्शन आपके कंप्लीट, अर्थात घनानंद आज की वीडियो के अंतर्गत आपके कंप्लीट हो गए। सभी विश्वविद्यालयों के सिलेबस में यही चीज़ें संकलित हैं, तो बस इसी से प्रश्न आने हैं, तो आप लोगों को हमने बता दिया। बड़ा मज़ा आया होगा इसको सुनने में, पढ़ने में। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत, धन्यवाद आप सभी का। तो पंद्रह मिनट के बाद में आपकी क्लास political science की होनी। धन्यवाद आप सभी का।